स्वागत है आपके अपने चैनल K2 fantasy sports में। ICC Women's T twenty World Cup South Africa women versus Bangladesh women, date 21 फरवरी 2023, टाइम रात के साढ़े दस बजे, मैच नंबर 20। मैच वेन्यू की बात करें न्यू लैंडस्केप टाउन साउथ अफ्रीका में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, यह एक संतुलित पिच है। इस पिच पर अब तक कुल 33 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 11 मैच जीते हैं और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने 20 मैच जीते हैं। इस पिच पर औसत स्कोर 150 है। टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना सही फैसला होगा। वेदर रिपोर्ट की बात करें, केप टाउन साउथ अफ्रीका में मौसम बादल छाए हुए हैं। मैच के दिन तापमान चौंसठ परसेंट आर्द्रता और 2.2 किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति के साथ लगभग 26 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। वही विजिबिलिटी 10 किलोमीटर है। खेल के दौरान बारिश की 27% संभावना है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिलेगा। Toss and playing 11 batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। न्यूलैंड्स स्कोर रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल मैच 33 खेला गया है। बैटिंग फर्स्ट वाले 11 मैच जीते हैं, बॉलिंग फर्स्ट वाले 20 मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर 150 है, सेकंड इनिंग एवरेज स्कोर 138 है, हाईएस्ट टोटल एक सौ तिरानवे है 5 विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट टोटल पंचानवे है 10 विकेट के नुकसान पर। हाईएस्ट चेस्ट हुआ एक सौ बिरानवे, एक विकेट के नुकसान पर, जबकि लोएस्ट डिफेंडेड है 119, 3 विकेट के नुकसान पर। South Africa women cricket team injury की बात करें तो इसका अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Bangladesh women cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। South Africa women versus Bangladesh women dream eleven prediction की बात करें, साउथ अफ्रीका की महिला हाल के मैचों में अच्छी फॉर्म में दिख रही है, वह मैच जीतने की प्रबल दावेदार है। South Africa women versus Bangladesh women head to head की बात करें तो साउथ अफ्रीका वोमेन 9 मैच जीते हैं, जबकि बांग्लादेश वोमेन 1 मैच जीते हैं। साउथ अफ्रीका वोमेन टीम की बात करें तो पहले लॉस, फिर विन, फिर लॉस और आखिरी में डबल विन। लॉरा वोल्वार्ट्स 28 बॉल पर 19 रन की पारी खेले, 17 बॉल पर 13 रन की पारी खेले, 23 बॉल पर 18 रन की पारी खेले, 11 बॉल पर 17 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में 9 बॉल पर 0 रन की पारी खेले थे। तजमीन ब्रिट्स की बात करें तो 36 बॉल पर 45 रन की पारी खेले, 2 बॉल पर 1 रन की पारी खेले, 18 बॉल पर 12 रन की पारी खेले, 28 बॉल पर 38 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में 15 बॉल पर 8 रन की पारी खेले। तो मरीजान कैफ की बात करें तो 2 बॉल पर 0 रन की पारी खेले, 10 बॉल पर 9 रन की पारी खेले, 12 बॉल पर 11 रन की पारी खेले, 5 बॉल पर 9 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। यह लगातार 2 मैच में 2-2 विकेट निकाले, अगला 2 मैच में यह 1-1 विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे। सुने लूस की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो 24 बॉल पर 20 रन की पारी खेले थे, 17 बॉल पर 22 रन की पारी खेले, 27 बॉल पर 28 रन की पारी खेले, 7 बॉल पर 8 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में 13 बॉल पर 12 रन की पारी खेले थे। यह लगातार 3 मैच में बॉलिंग नहीं किए थे, अगला मैच में विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह 1 विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए।
क्लोई ट्रायन की बात करें तो तीन बॉल पर एक रन की पारी खेले, चौंतीस बॉल पर चालीस रन की पारी खेले, दस बॉल पर दस रन की पारी खेले, तेईस बॉल पर पैंसठ रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में बत्तीस बॉल पर संतावन रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे, अगला मैच में दो विकेट निकाले, फिर बॉलिंग नहीं किए थे और आखिरी दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे। देलमारी टकर की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो तेरह बॉल पर सात रन की पारी खेले, ग्यारह बॉल पर पाँच रन की पारी खेले। अगला मैच में यह इसका बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर सत्रह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले और आखिरी मैच में चार बॉल पर छः रन की पारी खेले थे। नडीन डेक्लर्क की बात करें तो पहला मैच में तेरह बॉल पर चौदह रन नॉट आउट की पारी खेले, अगला मैच में छब्बीस बॉल पर अट्ठाईस रन नॉट आउट की पारी खेले, ग्यारह बॉल पर सात रन की पारी खेले, सत्ताईस बॉल पर पचास रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सत्रह बॉल पर सत्रह रन की पारी खेले थे। पहला मैच में यह विकेट लेस रहे, अगला मैच में बॉलिंग नहीं किए, फिर एक विकेट निकाले, फिर तीन विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। सिनालो जफ्ता की बात करें तो यह विकेट कीपर है जो एक बॉल पर एक रन नॉट आउट की पारी खेले, तीन बॉल पर पाँच रन नॉट आउट की पारी खेले, नौ बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले और आखिरी दो मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। शबनीम इस्माइल की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे, अगला दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले, फिर अगला मैच में दो विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। नॉन कुलुलेको मलावा की बात करें तो पहला मैच में एक विकेट निकाले, अगला मैच में तीन विकेट निकाले, फिर विकेट लेस रहे थे, फिर बॉलिंग नहीं किया था और आखिरी मैच में यह दो विकेट निकाले थे अपनी टीम के लिए। मसाबटा क्लास की बात करें तो लगातार दो मैच में यह एक एक विकेट निकाले, अगला मैच में चार विकेट निकाले थे और आखिरी दो मैच में यह विकेट लेस रहे थे। बेंच प्लेयर की बात करें, लारा गुडेल है, एनी बॉस है, एनरी डर्कसन है, तेबोगो मचेके है विकेट कीपर, तुमी सेखुखुने है, मिचेला एंड्रूज है, आयाबोंगा खाका है। बांग्लादेश वोमेन टीम की बात करें तो लगातार पांच लॉस। शमीमा सुल्ताना की बात करती है विकेट कीपर है जो ग्यारह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले, चार बॉल पर एक रन की पारी खेले, तेरह बॉल पर बीस रन की पारी खेले, दस बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में इकतालीस बॉल पर छत्तीस रन की पारी खेले थे। मुर्शिदा खातून की बात करें तो अड़तीस बॉल पर तीस रन की पारी खेले, आठ बॉल पर सात रन की पारी खेले, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले, बत्तीस बॉल पर बत्तीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में एक बॉल पर दो रन की पारी खेले थे। शोभना मोस्टरी की बात करें तो नौ बॉल पर चार रन की पारी खेले, सत्रह बॉल पर सात रन की पारी खेले, बत्तीस बॉल पर उनतीस रन की पारी खेले, छह बॉल पर दो रन की पारी खेले और आखिरी मैच में इक्कीस बॉल पर अट्ठारह रन की पारी खेले थे। निगार सुल्ताना की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है, साथ ही विकेट कीपर भी है, जो चौदह बॉल पर आठ रन की पारी खेले, पचास बॉल पर संतावन रन की पारी खेले, चौंतीस बॉल पर अट्ठाईस रन की पारी खेले, छत्तीस बॉल पर चालीस रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में अट्ठारह बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले थे। स्वर्णा अख्तर की बात करें तो बाईस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले, सत्ताईस बॉल पर बारह रन की पारी खेले, छह बॉल पर पाँच रन की पारी खेले, चार बॉल पर एक रन की पारी खेले थे और आखिरी मैच में सात बॉल पर तीन रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में एक एक विकेट निकाले थे, अगला दो मैच में यह विकेट लेस रहे और आखिरी मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे। रुमाना अहमद की बात करें तो पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले, चार बॉल पर चार रन की पारी खेले, अगला मैच में बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर तेरह बॉल पर छह रन की पारी खेले और आखिरी मैच में तेरह बॉल पर नौ रन की पारी खेले थे। यह लगातार दो मैच में विकेट लेस रहे, अगला मैच में बॉलिंग नहीं किया, फिर दो विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे।
रितु मोनी की बात करें तो 12 बॉल पर 5 रन की पारी खेले, 4 बॉल पर 3 रन नॉट आउट की पारी खेले, 3 बॉल पर 2 रन की पारी खेले, 19 बॉल पर 11 रन की पारी खेले और आखिरी मैच में 5 बॉल पर 3 रन की पारी खेले थे। यह लगातार 5 मैच में विकेट लेस रहे थे। नाहिदा अख्तर की बात करें तो लगातार 3 मैच में यह विकेट लेस रहे, अगला मैच में यह 2 विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। फहीमा खातून की बात करें तो पहला मैच में 2 विकेट निकाले, अगला 2 मैच में यह विकेट लेस रहे थे और आखिरी 2 मैच में यह बॉलिंग नहीं किए थे। सलमा खातून की बात करें तो लगातार 3 मैच में यह विकेट लेस रहे थे, अगला मैच में यह 1 विकेट निकाले और आखिरी मैच में यह विकेट लेस रहे थे। मरूफा अख्तर की बात करें तो पहला मैच में विकेट लेस रहे, अगला मैच में 1 विकेट निकाले, फिर 3 विकेट निकाले, फिर 1 विकेट निकाले थे और आखिरी मैच में यह 2 विकेट निकाले थे अपने टीम के लिए। बेंच प्लेयर की बात करें शर्मीन अख्तर है, फरगना हक है, लता मंडल है, जहानारा आलम है, दिलारा अख्तर है विकेट कीपर, दिशा विश्वास है, रवैया खान है, संजीदा अख्तर है। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing 11 batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। आई होप आपको video अच्छा लगा होगा तो video को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप तक नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से निगार सुल्ताना को रखे हैं और शमीमा सुल्ताना को रखे हैं। बैट्समैन से लोरा वोल्वार्ट्स को रखे हैं, मुर्शिदा खातून को रखे हैं और तजमीन ब्रिट्स को रखे हैं। ऑलराउंडर से मरीजान कैप को रखें, नेडिन डे क्लर्क को रखें और स्वर्णा अख्तर को रखे हैं। बॉलिंग से मसावटा क्लास को रखें, मरूफा अख्तर को रखें और नॉन कुलुलेको मलावा को रखें हैं। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन मरीजान कैप है और वाइस कैप्टन नॉन कुलुलेको मलावा है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन मरीजान कैप है और वाइस कैप्टन नॉन कुलुलेको मलावा है। यह फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं तो जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।